हैं वो चंडीगढ़ railway बोर्ड की technician cuttoff के बारे में बात करेंगे। तो इस बार आपकी कट ऑफ कितनी रह सकती है, कितनी वैकेंसी हैं और S C, S T, O B C, E W S की कितनी वैकेंसी हैं, 2018 में कट ऑफ क्या रही थी, ठीक है। तो पोस्ट वाइज हम चर्चा करने वाले हैं, तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा 2018 में कट ऑफ क्या रही थी, कितनी वैकेंसी थी, 2024 में क्या रहेगी, ठीक है। तो उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को। देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ तो मैंने यहाँ पर आपकी 2024 में आपकी कितनी वैकेंसी है उसको यहाँ पर लिखा है, ठीक है। 2024 में कितनी वैकेंसी है आपकी, वहाँ पर सबको मैंने एक ही जगह आपका डाटा पूरा लिख लिया है। दूसरी यहाँ पर 2018 में कितनी वैकेंसी थी उसको भी वहीं पर लिख लिया है। और जो आपकी कट ऑफ थी क्या रही थी 2018 में डीबी के लिए, उसको भी एक ही जगह मैंने लिख लिया है ताकि आपको आसानी रहे समझने के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर कट ऑफ को देखते हुए वैकेंसी के अनुसार कट ऑफ देखेंगे कितनी रही थी, ठीक है। तो पहली पोस्ट जो आती है वो आपकी ब्लैक स्मिथ की अगर बात करूँ तो 2024 में इसकी कितनी वैकेंसी है। देखिए 2024 में अगर ब्लैक स्मिथ की बात की जाए तो यहाँ पर आपकी 23 वैकेंसी है, ठीक है। 2018 की बात करूँ तो यहाँ पर आपकी जो वैकेंसी थी वो पिचासी वैकेंसी थी, ठीक है। तो कट ऑफ की बात करूँ तो यहाँ पर कट ऑफ यहाँ पर ब्लैक स्मिथ की उपलब्ध नहीं है क्योंकि हमें कट ऑफ इसकी नहीं मिली, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कट ऑफ ये डीबी के लिए कट ऑफ थी, तो यहाँ पर इसमें कहीं पर भी मुझे ब्लैक स्मिथ के लिए कट ऑफ नहीं मिली है, ठीक है। बाकी सब कैटेगरी की कट ऑफ वहाँ पर उपलब्ध है, ठीक है। और पोस्ट के लिए कट ऑफ सबकी उपलब्ध है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अगली पोस्ट है आपकी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड ईएमयू की। तो ईएमयू की अगर बात करूँ यहाँ 2024 में तो आपकी 40 वैकेंसी हैं, ठीक है। कितनी वैकेंसी हैं? 40 वैकेंसी हैं। 2018 की अगर बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर आपकी 222 वैकेंसी थी electrical technician grade third EMU के लिए, ठीक है। टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड ईएमयू के लिए आपकी जो वैकेंसी थी 222 थी। तो कट ऑफ की बात कर लेते हैं, कट ऑफ कितनी रही थी, इस बार क्या रहेगी। तो यहाँ पर जनरल की अगर बात करूँ, जनरल की जो कट ऑफ रही थी वो आपकी 115 वैकेंसी थी। जो कट ऑफ रही थी 60.26 प्लस में आपकी कट ऑफ रही थी। तो इस बार यहाँ पर मात्र आपकी 16 वैकेंसी है, ठीक है। एससी की बात करूं तो एससी की यहाँ पर जो कट ऑफ रही थी 50.70 प्लस में आपकी कट ऑफ रही थी, 32 वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी मात्र 6 वैकेंसी हैं, ठीक है। उसके बाद आगे बात करें एसटी की, तो एसटी की जो कट ऑफ रही थी 47.00 प्लस में आपकी कट ऑफ रही थी, 16 वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी मात्र 3 वैकेंसी हैं, ठीक है। उसके बाद ओबीसी की अगर बात करें तो ओबीसी की जो कट ऑफ रही थी वो 56.34 प्लस में आपकी कट ऑफ रही थी, 59 वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी 11 वैकेंसी हैं, ठीक है।
अगर ई डब्ल्यू एस की बात करूँ तो यहाँ पर आपकी चार वैकेंसी हैं, कट ऑफ इसकी उपलब्ध नहीं है क्योंकि पिछली बार 2018 में ई डब्ल्यू एस की वैकेंसी नहीं होती थी। तो 2024 की अगर बात करें, कट ऑफ यहाँ पर आपकी पिछले मुकाबले हाई रहेगी, ठीक है। कट ऑफ पिछले के मुकाबले यहाँ पर आपकी हाई रहेगी, ठीक है। अगली पोस्ट की बात कर लेते हैं। अगली जो पोस्ट है technician grade third S and T की। देखिए पहले जो पोस्ट आती थी ये आपकी सिग्नल और टेली कम्युनिकेशन के नाम से आती थी एस एंड टी के अंतर्गत, ठीक है। तो 2018 में एस सिग्नल और टेली कम्युनिकेशन अलग अलग पोस्ट आती थी, इस बार आपकी मात्र ये एस एंड टी के ही नाम से आई है। तो वैकेंसी की बात करें 2024 में तो 20 वैकेंसी है यहाँ पर, ठीक है। कितनी वैकेंसी है? मात्र यहाँ पर 20 वैकेंसी है। 2018 की बात करूँ तो सिग्नल और टेली कम्युनिकेशन की टोटल यहाँ पर 305 वैकेंसी थी, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल 305 वैकेंसी थी। तो यहाँ पर कट ऑफ की बात कर लेते हैं, कट ऑफ कितनी गई थी? देखिए 155 वैकेंसी थी जनरल की। तो यहाँ पर जो कट ऑफ गई थी जनरल की अगर बात करूँ तो 89.96 प्लस में यहाँ पर आपकी जनरल की कट ऑफ गई थी। उसके बाद एससी की बात करूँ तो एससी की जो कट ऑफ गई थी यहाँ पर 80.97 प्लस में यहाँ पर आपकी एससी की कट ऑफ गई थी, 45 वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी तीन वैकेंसी हैं। उसके बाद एसटी की बात करूँ तो एसटी की जो कट ऑफ गई थी वो यहाँ पर 77.21 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी, 23 वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी एक वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की जो कट ऑफ गई थी 85.88 प्लस में आपकी ओबीसी की कट ऑफ गई थी, 82 वैकेंसी थी, यहाँ पर बयासी वैकेंसी थी। इस बार मात्र यहाँ पर आपकी चार वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो ईडब्ल्यूएस की यहाँ पर दो वैकेंसी हैं। तो कट ऑफ की अगर 2024 में यहाँ पे बात की जाए तो इसकी कट ऑफ भी यहाँ पर इस बार हाई रहेगी, ठीक है। तो कट ऑफ यहाँ पर पिछले मुकाबले यहाँ पर आपकी हाई रहेगी, ठीक है। चलिए अगली पोस्ट की बात कर लेते हैं। अगली जो पोस्ट है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड वेल्डर की। देखिए टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड वेल्डर की जो पोस्ट है, पहले भी आपकी ये वेल्डर की कई उसमें आती थी, जैसे आपका वर्कशॉप, कई अलग अलग डिपार्टमेंट के अनुसार वेल्डर की बहुत सारी पोस्ट अलग अलग आती थी। इस बार केवल टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड वेल्डर के ही नाम से ये पोस्ट आई है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर 2024 की बात की जाए तो 2024 में यहाँ पर आपकी मात्र तीन वैकेंसी हैं, ठीक है। 2024 में यहाँ पर तीन वैकेंसी हैं। 2018 की अगर बात करूँ यहाँ पर तो 2018 में जो वैकेंसी थी वेल्डर की वो आपकी 102 वैकेंसी थी, ठीक है। कितनी थी? 102 वैकेंसी थी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ कितनी रही थी 2018 में? देखिए जनरल की छप्पन वैकेंसी थी, जो कट ऑफ रही थी यहाँ पर जनरल की छप्पन वैकेंसी के लिए वो 74.94 प्लस में आपकी हाईएस्ट कट ऑफ रही थी। देखिए यहाँ पर जो मैंने लिया है वो हाईएस्ट कट ऑफ को लिया है, ठीक है। सारी कैटेगरी मैंने पहले बताया था वेल्डर में कई सारी उसमें आती थी, इस बार केवल वेल्डर के नाम से ये पोस्ट आई है, तो उसमें से मैंने टोटल वैकेंसी में से हाईएस्ट कट ऑफ को लिया है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद एससी की अगर बात की जाए तो एससी की जो कट ऑफ गई थी पंद्रह वैकेंसी थी, 35.97 प्लस में आपकी एससी की कट ऑफ गई थी। इस बार यहाँ पर एक वैकेंसी एससी की है, एक ही यहाँ पर जनरल की है। एसटी की बात करूँ तो एसटी की जो कट ऑफ गई थी वेल्डर की, वो यहाँ पर 37.25 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी, सात वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी कोई वैकेंसी नहीं है एसटी की, ठीक है। उसके बाद ओबीसी की बात करूँ तो ओबीसी की यहाँ पर चौबीस वैकेंसी थी, जो कट ऑफ गई थी ओबीसी की, तो अगर उसकी बात की जाए तो वो 33.65 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी ओबीसी की, चौबीस वैकेंसी थी। इस बार यहाँ पर आपकी एक वैकेंसी है मात्र, ठीक है। अगर बात करूँ ईडब्ल्यूएस की तो यहाँ पर कोई वैकेंसी ईडब्ल्यूएस की उपलब्ध नहीं है, ठीक है। तो अगर पिछले मुकाबले यहाँ पर कट ऑफ देखें तो वेल्डर की कट ऑफ पिछले मुकाबले यहाँ पर भी हाई रहेगी, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी भी कम है यहाँ पर, और इस बार कट ऑफ सभी में आपकी हाई रहेगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। पिछले मुकाबले कट ऑफ आपकी ऊपर ही रहेगी, ठीक है, क्योंकि देखिए वैकेंसी पिछले मुकाबले कम है, हर डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी कम है, चाहे आप कोई सा भी देख लीजिए। पिछली बार एक अंतर और पड़ता था क्योंकि एएलपी की पोस्ट भी संग ही आती थी, तो अधिकतर बच्चे एएलपी ही चॉइस करते थे इसमें अदर कैटेगरी वाले, ठीक है। तो इस बार वैकेंसी भी कम है और एएलपी आपका अलग है, टेक्नीशियन आपका अलग है, तो इस चीज़ का विशेष अंतर पड़ेगा इसमें कट ऑफ पर, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। पिछली मुकाबले कट ऑफ आपकी हाई रहेगी, केवल ब्लैक स्मिथ को छोड़ दिया जाए तो बाकी की कट ऑफ हाई रहेगी यहाँ पर, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो इससे रिलेटिव आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो हमारे WhatsApp number nine eight nine seven four six seven three eight nine पर मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर केवल आपको व्हाट्सएप मैसेज करने की सुविधा है, कॉल इस पर आपकी नहीं लगेगी, ठीक है। तो व्हाट्सएप पर जो भी जानकारी चाहते हैं वो इस नंबर पर करिए, आपको वहाँ से उपलब्ध करा दी जाएगी, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। किसी अदर बोर्ड की कट ऑफ देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ कल, जब तक के लिए धन्यवाद।